दिल्ली NCR में रैपिड रेल का जबर्दस्त काम चल रहा है जिस जगह पर हम मौझूद है वह आनंद विहार इस्टेशन बन रहा है और यह अंडर ग्राउंड इस्टेशन बनाया जा रहा है और इस पर और ज्यादा बात्चित करने के लिए हमारे साथ NCRTC के अगर इस जगह की हम बात करें हम सतह से नीचे खड़े हुए हैं और ऐसी व्यस्ट जगह पर खड़े हुए हैं कोई यहां आसपास देखे तो उसको अंदाजाई नहीं होगा कि ऊपर क्या चल रहा है क्या कहेंगे किस तरीके की चुनोतियां बहुत बढ़ी चुनोती है बहु उसके भी एक सबसे व्यस्त या व्यस्ततम मुझे कहना चाहिए ट्रांसपोर्ट का हब है जहां पर आप जानते हैं कि भगल में हमारे अनंद भिहार नेश्टनल रेलवे का स्टेशन है पास में दो मेट्रों के स्टेशन हैं दो लाइने हैं दो आइस बीटी है क्यूपी का दिली का हर तरफ अगर आप उपर जाके देखेंगे तो गाड़ियां हैं लोग हैं बहुत ही मुश्किल है बहुत ही कंजेस्टेट एरिया है उसके बीच में इतने बड़े इंफ्रस्ट्रॉक्टर का क्रियेशन और वह भी स्पीट पे वह भी अंडर ग्राउंड आप समझ स साथ देखते हैं कि हमारी वज़े से कोई भी इन कर्मिनेंस बाकी जो मोट यूज कर रहे हैं लोग उनको ना हो और आप देख सकते हैं आपने आज देखा भी होगा कि ना तो आइस बीटी के ऑपरेशन में कोई दिक्कत है ना इंडियन रेलवे के स्टेशन के ऑपरेशन मे ठाए कुछ यहां रहे हैं लोगों को असी फिदा हो सकती था हमने ऐस्सेटे को Hmm कुस ऑपर कर सके हैं पूरा द्यान चीजव पर है कि हमारी कोंको इंक्र इस चैलेंच का हिस्सा हो जाता है प्लस इतने सारे मैटीरियल को यहां पर लाना और यह की आङग. को खोद के ही बन सकता है अंडरग्राउंड डिस्टेशन तो उतनी सारी मटी को खोदना और यहां से सेफ ली उसको एक ऐसी जगे ले आना जिससे कि वो पॉलुशन ना हो आप यहां देख सकते हैं लगातार हम लोग फॉगिंग माशीनों को यूज कर रहे हैं हम पानी के चारों टीबें बहुत अच्छा काम कर रही हैं हम इनको सुदर्शन कहते हैं सुदर्शन 4.1 से लेके सुदर्शन 4.44 टीबें है दो आनद विहार से सराय कालेखा की और जा रही है और दो टीबें यहां से साहिवाबाद की और जा रही है जो कि मेरट की और हम कह सकते हैं और चारों TBM जो हमने जिस तरह से उनका शेडूल को प्लैन किया है उसी स्पीड पर काम कर रही है और काफी अच्छा प्रोग्रेस है हमारी जो उमीद है उस पर खरी उतर रही है सेफली काम चल रहा है लाइनमेंट को अभी तक वह फॉलो कर रहे हैं बीच में ऐसा नहीं है कि चै हम लोग को बहुत सारे ब्रिजिश पास देघे जा रहे हैं हम लोग सारे बिल्डिंग के नीचे से जा रहे हैं सब्सक्रेशए पानी आपने देखा होगा स लगाता एंन भाई है तो och यहां से थी रात में ह। आप देखेंगे यहां पर आपको शायद कोई मती नहीं दिख रही होगी लेकिन चार टीवियम की मती रोज निकलती है और वह साथ के साथ उसको बाहर पहुंचा देते हैं उतना ही सेगमेंट्स चुकि टरनल बोरिंग वशीन साथ ही साथ आपको सेगमेंट्स उसको चाहिए ह और अब ही कि हम बात करें तो जल्दी टेस्टिंग सुरू हो जाएगी या ट्रायल सुरू हो जाए और पहली चलते हुए लोग कब देखेंगे कब उसमें सफर कर सकेंगे तो अभी भी डिपो में चल रही है और आपको भी आईये तो वहां पर आपको वह तर दिखा सकते है कि अभी ट्राइल जो है वो अभी हमारे डिपो में चल रहे हैं जल्दी ये ट्राइल सम्झोग में लाइन पर शुरू करेंगे में लाइन तयार हो रही है कि वल उसमें ट्रैक्शन के कुछ बाकी हैं जिसके लिए हम रुके हुए हैं और जैसे ही वह अभी हमारा सब्सक्राइब आपके पास कि बार्तिय रेल बहुत बड़ी अंस्ता है हम लोग क्या करते हैं जब इस तरह का एक छोटे सिस्टम में हम किसी इक्निकलाजी को हम लेना चाहते हैं तो हम उस पर एक्सपरिमेंट नहीं नहीं कर सकते हैं हम क्या करते हैं कि हम एक प्रूवन टे कई डिकेट्स ते प्रूवन टेकलोजी है है और वह हमारे अब्जेक्टिव को पूरा करती है हमारा अब्जेक्टिव क्या है कि हर पांच से दस किलोमेटर के बीच में इस्टेशन है ट्रेन हमें हाई स्पीड पे चाहिए जिससे कि अवरेज इस पीड एक कमईटर को हाई मिल सके दिली और आप जानते हैं कि पूरा डेंसली पॉपलेटेड है जगे जगे स्टेशन चाहिए लोग करना चाहते हैं हाई स्पीड पे तो यह चकलोजी हम लोग यूज कर रहें जिसको हम ये ये यूरोपें ट्रेन कंट्रोल सिस्टम कहते है कि एक प्रूएं सिस्टम है ये यूरोप के बहुत सारे देश उनके बीच में इंटर ऑपरिबिल्टी एक रिक्वाइर्मेंट होती है हमने इस सिस्टम को इसलिए चूज किया है कि कल को जब इन कॉरिडोर को आगे बढ़ाना होगा एक कॉरिडोर से दूसरे कॉरिडोर में ट्रेन को जाना होगा तो इंटर ऑपरिबिल्टी एक इशू ना बने डिफरेंट सिस्टम के बीच में कोई वेंडर स्पेस्टिक सिस्टम के लिए हम नहीं जाना चाहते इसलिए हम एटी सीस लेवल टू के लिए गये हैं वह एक ओपन सिस्टम है और वह इस तरह की स्पीड के लिए हमारे सभी अब्जेक्टिव को पूरा करता है इसलिए एक हाई टेकलोजी सिस्टम है जिसको हम पहली बार वाल्ड बेंड नॉट ओनली की इटी सीस्टू को हम यूज कर रहे हम एल्टी कम्मुनिकेशन बैक बोन के उपर कर रहे हैं जिसके लिए भारा सरकार ने हम के इस तरह के सिस्टम है यह सिस्टम से १ार सरकार की यह बढ़ी इच्छा हैं कि इस वही हम लोग उस ट्रदीश्वनल मेथर्ट पीन जाकर हम नए ओपरेटर्स को प्राइविट ऑपरेटर्स को इस तरह की चीज में लाए दूशे और उसे दूसरा फाइदा यह होता है कि प्रविट ऑपरेटर चुकि जब कॉस्ट कटिंग करने की सोचता है तो एफिशेंट सिस्टम की और वो जाता है क्योंकि परफॉर्मेंस परामेटर आपने तैय कर दिये अब उनको उस परफॉर्मेंस को एचीव करने के लिए कम कॉस् प्रविट ऑपरेटर को लाएं तो इस तरह की टेकलोजी इस तरह के हाई एफिशेंसी सिस्टम्स उनके मैथर्ड काम करने के वह हम लोग सीखें इसी के तहट में लिखा हुआ है यह चीज उसके इंतरगत हम लोग एक प्राइवेट ऑपरेटर को हमने हाइर किया है जो जर् प्रेटर की तरह उनका चैन किया गया और वो लोग अब हमाइस साथ काम कर रहे है जब ट्रेन ऑपरेशन होगा तो आप आएंगे की जो ट्रेन के ड्राइवर्स हैं इस्टेशन का इस्टेशन पर जो आपरेटिंग स्टाफ एक कमर्शल स्टाफ है जो पॉलिक से अगर हम बात करते हैं रैपिड रेल की तो रैपिड रेल का काम बड़ा रैपिड तरीके से चल रहा है और आने वाले दिनों की अगर हम बात करेंगे जिस जगह पर हम खड़े हैं वो जगह सीधा सीधा कहा जा सकता है रैपिड रेल का हब होगा यहां से जबर्दस तरीके स से ट्रेने चलेंगी और खास तोर पर अगर हम देखें तो मेरट और दिल्ली के बीच जो लोग चलेंगे उनके लिए एक और जरिया बन जाएगा रैपिड रेल कैमरामेन हेमंत के साथ सिध्धार्ट निवजिस्टेशन दिल्ले